अब दोस्तों हम लोग सीखेंगे कि क्रिस्टलीय एवं अक्रिस्टलीय ठोसों में अंतर, कि क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर क्या है, ठीक। तो पहला हम ले ले रहे हैं इसमें गुण। अब इधर हम लिखेंगे गुण किसके, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय के, और इधर हमने लिख दिया क्रिस्टलीय ठोस और इधर हमने लिख दिया अक्रिस्टलीय ठोस, ठीक। तो पहला हम गुण देखेंगे इसमें कौन सी गुण देखेंगे, ज्यामिति देखेंगे। क्या? ज्यामिति, ठीक, किसका, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय का, ठीक। तो ज्यामिति देखने के लिए हमने ले लिया NaCl का क्रिस्टल, ठीक। अब NaCl का क्रिस्टल इसलिए लिया क्योंकि देखिए Na plus के बाद Cl आ रहा है, Cl minus के बाद Na plus, यानी Na plus Cl minus, ठीक। यानी ये क्रम क्या हो रहा है, बदलता रहता है। मतलब क्या होता है कि हर Na के बाद Cl आता है और हर Cl के बाद Na आता है, ठीक। अब देखेंगे इसमें दूसरा पॉइंट कि एक Na को उठाकर हम देखते हैं Na को, ठीक। अब Na के चारों तरफ हमको दिख रहा है क्लोरीन, देखिए क्लोरीन दिख रहा है, और हर क्लोरीन के चारों तरफ क्या दिख रहा है, Na दिख रहा है। बात समझ में आया कि हर Na के चारों तरफ क्लोरीन है और हर क्लोरीन के चारों तरफ क्या है, Na है। इससे यह स्पष्ट होता है कि जो क्रिस्टलीय ठोस है इसकी जो ज्यामिति है वो क्या है, निश्चित है। क्या है, निश्चित, निश्चित एवं अभिलाक्षणिक है, एवं अभि अभिलाक्षणिक। तो क्रिस्टलीय ठोस के जो जो क्रिस्टलीय ठोस की ज्यामिति होती है वो क्या होती है, निश्चित एवं अभिलाक्षणिक ज्यामिति होती है, ठीक। अब दूसरा हमारा क्या है, अक्रिस्टलीय ठोस। अक्रिस्टलीय ठोस में हमने ले लिया है रबर। अब रबर में देखिए कोई नियमित व्यवस्था नहीं है और ना ही कोई क्रम है। इनके जो अणु हैं या परमाणु हैं ये भी क्या हैं, छोटे बड़े हैं, ठीक। तो इसकी कोई निश्चित और कोई नियमित व्यवस्था नहीं होती है, अर्थात कह सकते हैं हम इसकी कोई निश्चित ज्यामिति नहीं होती है। तो आप लिखेंगे कि अनिश्चित ज्यामिति होती है। इसकी क्या होती है, अनिश्चित ज्यामिति। तो अक्रिस्टलीय ठोस की जो ज्यामिति होती है वो क्या होती है, अनिश्चित होती है, और क्रिस्टलीय ठोस की क्या होती है, निश्चित होती है, ठीक। अब दूसरा हम देखेंगे देशिकता। क्या, देशिकता।
देशिकता माने होता है देशिकता का गुण। अब देशिकता का गुण देखेंगे तो देशिकता माने होता है देखना, ठीक। अब इसको भी हम समझ लेते हैं। देखिए अगर हम इधर से देखें, इस NaCl के क्रिस्टल को देखें, अगर हम इस तरफ से देखें, इस तरफ से, तो आप देख रहे हैं कि Na के, देखिए इस रेखा के इधर हमको Na plus, Na plus, Na plus दिख रहा है, और इधर क्या दिख रहा है, Cl minus, Cl minus, Cl minus, Cl minus दिख रहा है, ठीक। यानी एक तरफ हमको Na plus दिख रहा है और एक तरफ हमको Cl minus दिख रहा है। हमने इस स्थान पे देखा तो ठीक। अब दूसरे स्थान से हमने जब देखा इसको, देखिए यहाँ से अगर हम देखते हैं, यहाँ से अगर हम देखें तो जब हम यहाँ से देखें तो एक Na के बाद एक Cl, एक Na के बाद फिर Cl मिल रहा है, ठीक। यानी जो इसकी देशिकता होगी, हम अलग अलग देख, अलग अलग दिशा से देखने पर इसके जो अपवर्तनांक और चालकता होंगे वो क्या होंगे, भिन्न भिन्न होते हैं, ठीक। यानी कह सकते हैं हम कि जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनको हम अलग अलग स्थान से देखने पर इसके भौतिक गुण क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। इसीलिए ये विषम देशिकता प्रदर्शित करते हैं। क्या दर्शाते हैं, विषम, विषम देशिक, विषम देशिक प्राकृत के होते हैं। कैसे होते हैं, विषम देशिक प्राकृत के होते हैं, ठीक। और दूसरा हम देख रहे हैं कि सम अक्रिस्टलीय ठोस में की देशिकता क्या होगा, देखने पर क्या होगा, तो इसमें हम चाहे जिधर से देखें सब में क्या होगा, गुण समान नजर आएगा। क्या आएगा, गुण समान नजर आएगा। अब इधर इसके यानी जो भौतिक गुण होंगे क्या होंगे, समान होंगे, ठीक। अब एक एग्जांपल से हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि मान लेते हैं कि प्रेयर हो रहा है। अब प्रेयर होगा तो मान लेते हैं इधर नाइन्थ के बच्चे हैं, इधर नाइन्थ के बच्चे, इधर टेंथ के, इधर अलेवंथ के, इधर ट्वेल्थ के, ठीक। अब अलग अलग जगह से अगर हम यहाँ से देख रहे हैं तो इधर हमको केवल नाइन्थ के बच्चे नजर आएंगे, यहाँ से देखेंगे तो हम क्या देखेंगे, टेंथ के बच्चे को, अगर इधर से देख रहे हैं तो अलेवंथ के बच्चे को, अगर इधर से देख रहे हैं तो ट्वेल्थ के बच्चों को देख रहे हैं, ठीक। यानी अलग अलग स्थान से देखने पर ये अलग अलग गुण दर्शा रहे हैं, ठीक। अगर इस प्रकार दर्शाएंगे तो वहाँ हमारा हो जाएगा विषम देशिक प्राकृत। क्या होगा, विषम देशिक प्राकृत होगा, ठीक। अगर, अगर वही चीज़ क्या हो जाए, इंट्रोल हो जाए, यानी लंच हो जाए, तो उसमें जब भीड़ लग जाती है बच्चों का तो उसमें सभी क्लास के बच्चे उपस्थित होते हैं, यानी उनको अब चाहे जिस तरफ से देखा जाए हम ये नहीं बता सकते कि किस किस क्लास के ये बच्चे हैं, ठीक। यानी इनके गुण क्या है उस समय समान है। अगर गुण समान होंगे तो वो देशिक, वो समदेशिक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, समदेशिक कहलाएंगे। अगर गुण भिन्न है तो क्या कहलाएंगे, विषमदेशिक प्राकृत। तो जो हमारा क्रिस्टलीय ठोस होते हैं ये विषमदेशिक प्राकृत के होते हैं, और जो अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं ये समदेशिक प्राकृत के होते हैं। क्या होते हैं, समदेशिक प्राकृत।
किस प्रकार के होते हैं? समदेशिक प्राकृत के होते हैं। ठीक, अब हम दूसरा देखेंगे, प्रकृति देखेंगे। क्या देखेंगे? प्राकृति। प्राकृत देखेंगे तो जो हमारा क्रिस्टलीय ठोस होता है यह वास्तविक ठोस होता है। क्या होता है? वास्तविक ठोस, वास्तविक ठोस होता है। और जो अक्रिस्टलीय होता है वो हमारा आभासी ठोस होता है। क्या होता है? आभासी, आभासी ठोस होता है। ठीक, क्या होता है? आभासी ठोस होता है। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट गुण। तो एक दो तीन हो गया। अब हम देखेंगे गलनांक एवं क्वथनांक। क्या? गलनांक एवं क्वथनांक। तो दोस्तों जो क्रिस्टलीय ठोस होता है इनके गलनांक एवं क्वथनांक क्या होते हैं? निश्चित होते हैं। क्या होते हैं? निश्चित, निश्चित होते हैं। जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनके गलनांक एवं क्वथनांक क्या होते हैं? निश्चित होते हैं। लेकिन जो हमारे अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनके गलनांक और क्वथनांक क्या होते हैं? अनिश्चित होते हैं। क्या होते हैं? अनिश्चित होते हैं। और एक ये निश्चित परास में धीरे धीरे नर्म होते हैं। कौन नर्म होते हैं? अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं। ठीक, अब अगला गुण हम देखेंगे विदलन गुण। कौन सा गुण? पांचवा हमारा क्या है? विदलन गुण। गुण कौन सा है? विदलन। विदलन माने होगा काटना। क्या होगा? काटना होगा। ठीक, अब विदलन गुण में जो हमारा क्रिस्टलीय ठोस होता है, जो हमारा क्रिस्टलीय ठोस को अगर हम काटेंगे, ठीक, अगर हम धारदार औजार से काटने पर, यानी कह सकते हैं जो क्रिस्टलीय ठोस को, क्रिस्टलीय ठोस को धारदार औजार से काटने पर इसका स्पष्ट, या कह सकते हैं इसकी जो सतह हो, जो नई सतह होती है वो स्पष्ट और चिकनी होती है, या ऐसे कह सकते हैं सपाट एवं चिकनी होती है। ठीक, यानी लिख सकते हैं हम जो विदलन गुण होता है अक्रिस्टलीय ठोस का वो क्या होता है? सपाट एवं चिकना होता है। क्या होता है? धारदार औजार से काटने पर, धारदार औजार से काटने पर चिकना एवं सपाट, सपाट होता है। यानी जितने भी क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनको अगर धारदार औजार से काटा जाए तो जो नई जनित सतह होगी वो चिकनी एवं सपाट होगी। कैसा होगा? चिकना एवं सपाट होगा। ठीक, जैसे एग्जाम्पल that हम समझा दें आपको कि जैसे पनीर, पनीर को अगर हम धारदार औजार से काटें तो उसकी जो नई सतह यानी नई जनित सतह जो होगी वो चिकनी होगी और क्या होगी? सपाट होगी। ठीक, और दूसरा हमारा क्या है? अक्रिस्टलीय ठोस। तो अक्रिस्टलीय ठोस को अगर हम धारदार औजार से काटें तो इसकी नई जो सतह होगी वो क्या होगी? खुदरी होगी। खुदरी क्या होगी? खुदरी होगी, खुदरी होगी। क्या होगी? खुदरी होगी। ठीक, नेक्स्ट हमारा गुण है कि शीतलन वक्र। शीतलन वक्र सिक्स पॉइंट हमारा क्या है? शीतलन वक्र। अब शीतलन वक्र क्या है? ठीक, तो आइए देखते हैं हम ग्राफ से। जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, हम मान लेते हैं ये क्या है? ताप है। क्या है? ताप है। और ये क्या है? समय है। ठीक, मान लेते हैं अस्सी, चालीस, बीस, दस। ठीक, यहाँ तापमान मान लेते हैं हम, यहाँ तापमान लेते हैं सौ, या मान लेते हैं एक सौ साठ, मान लेते हैं एक सौ साठ, एक सौ चालीस, एक सौ बीस, अस्सी, सौ, अस्सी, साठ। ठीक, ऐसे मान लेते हैं। ठीक, अब मान लेते हैं कोई अवस्था आपका है, ठीक, वो पहले क्या है? भाप अवस्था में है। क्या है? भाप अवस्था में। अब भाप अवस्था से कोई पदार्थ अगर पिघलना शुरू होगा, ठीक, अगर कोई भाप अवस्था में है, अब वो धीरे धीरे नर्म किया जा रहा है, ठंडा किया जा रहा है, तो वो क्या हो जाएगा? कुछ समय बाद किसमें कन्वर्ट होने लगेगा? बर्फ में कन्वर्ट। कुछ समय बाद ये लिक्विड में कन्वर्ट होने लगेगा। किसमें? लिक्विड में कन्वर्ट होने लगेगा। जो इसकी सतह होगी वो क्या होगी? लिक्विड में कन्वर्ट होने लगेगी। भाप किसमें कन्वर्ट होने लगेगी? लिक्विड में। और कुछ समय बाद इसका जब देखेंगे तो वहाँ पर क्या हो जाएगा? वो स्थिर हो जाएगा। कब तक स्थिर हो जाएगा? जब तक वो लिक्विड अवस्था में रहेगा। लेकिन फिर उसको अगर उसी प्रयास में ठंडा किया जाए तो कुछ समय यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे जब पहुँचेगा तो वह क्या होगा? जमने लगेगा। क्या लगेगा? लगेगा, जमने लगेगा। ठीक, तो इससे ये स्पष्ट होता है कि जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं ये असतत प्रवस्था होती हैं। क्या होते हैं? असतत, यानी धीरे धीरे करके नरम होती हैं। ठीक, तो क्या लिखेंगे हम? जो शीतलन वक्र होगा एक वो उसका क्या होगा? असतत होगा। क्या होगा? असतत होगा। क्रिस्टलीय ठोस का जो शीतलन वक्र है वो क्या होगा? असतत होगा। ठीक, और इसका क्या होगा? अक्रिस्टलीय का, अक्रिस्टलीय का जो होगा वो सतत होगा। क्या होगा? सतत होगा। आराम से धीरे धीरे एक ही रेंज में पिघलना शुरू हो जाएगा। ठीक, तो अब हम लोग देखेंगे इसकी कणों की व्यवस्था। क्या देखेंगे हम लोग? कणों की व्यवस्था। कणों, कणों की व्यवस्था।
अब कणों की व्यवस्था में हम क्या देखेंगे, तो हमारा जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं ये क्या होते हैं, दीर्घ परासी होते हैं। क्या होते हैं, दीर्घ परासी। और जो अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं वो क्या होते हैं, लघु परासी होते हैं। क्या होते हैं वो हमारे, लघु परासी होते हैं। क्या होते हैं, लघु परासी होते हैं हमारे। जो अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं वो क्या होते हैं, लघु परासी होते हैं। और जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं वो क्या होते हैं, दीर्घ परासी होते हैं। अब हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल। तो आइए देखते हैं हम लोग एग्जाम्पल क्या होता है इसका, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोसों का। ठीक, तो क्रिस्टलीय ठोसों का जो हमारा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जैसे अगर क्रिस्टलीय ठोस का क्या बोला जाए तो C U, A G, A U, ये सब हमारे क्या है, क्रिस्टलीय ठोस है। क्या है, क्रिस्टलीय ठोस है, या इसी को हम बोल देते हैं एन ए सी एल भी हमारा क्या है, क्रिस्टलीय ठोस है। ठीक, अक्रिस्टलीय ठोस में क्या होगा, रबर, प्लास्टिक, प्लास्टिक और कांच, ये क्या है, अक्रिस्टलीय ठोसों के एग्जाम्पल हैं। तो पूछा जाता है कि क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोसों के एग्जाम्पल क्या हैं, तो क्रिस्टलीय अगर पूछा जाता है तो आप C U A G A U N A C L लिख सकते हैं। ठीक, अगर हमारा अक्रिस्टलीय में पूछा जा रहा है तो रबर, प्लास्टिक और कांच, ये क्या है हमारे अक्रिस्टलीय ठोस के एग्जाम्पल हैं। ठीक, तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो समझ में आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक एवं कमेंट करना ना भूलें। इतने के लिए धन्यवाद। अब मिलेंगे नई वीडियो में नए तरीके के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।